Good morning students, myself Shubham Upadhyay. I am a teacher of Sterling School and uh, I am going to teach you class fifth science chapter three है आपका ये और चैप्टर का नेम है bones and muscles. Bone and muscles का हमने पिछली टॉपिक को कवर कर लिया है। आज आपका जो है बैक बोन के बारे में हम पढ़ाने वाले हैं। द बैक बोन मीन्स होता है रीढ़ की हड्डी। The backbone forms main axis from the backbone forms the main axis of body but it is not made of single bones. ठीक है, जो हमारा रीढ़ की हड्डी होता है वह हमारे शरीर का मेन एक्सिस मुख्य अक्ष होता है। ये देख रहे हैं रीढ़ की हड्डी है शरीर के बीचों बीच, शरीर के बीचों बीच इस साइड भी बॉडी होता है, इस साइड बॉडी होता है, बीचों बीच होता है ये। ठीक है, इसे मेन एक्सिस मुख्य अक्ष कहते हैं, लेकिन यह केवल एक हड्डी से मिलकर के नहीं बना होता है। It is consist of it is consist of series of thirty three small bones. इसके अंदर तैंतीस हड्डियाँ होती हैं। ठीक है, तैंतीस हड्डियाँ होती हैं। Each each of these bone called vertebrae. उसमें से प्रत्येक हड्डी को जो छोटे छोटे आपको हड्डी दिखाई इसे वर्टिब्रेटा कहते हैं, वर्टिब्रा कहते हैं। ठीक है, क्या कहते हैं इसे? सॉरी, वर्टिब्रा कहते हैं। आज हमारा प्रोनाउंसिएशन बहुत गलत हो रहा है इस वीडियो में, तो वर्टिब्रा कहते हैं। तो therefore the backbone is the backbone is also known as vertebral column. तो हम इसे कलेक्टिवली फॉर्म से इसे वर्टिब्रल कॉलम के नाम से जानते हैं, रीढ़ की हड्डी को। ठीक है, it is it protect the spinal cord. It protect, इसके बीच में आप कह सकते हैं ये जो रीढ़ की हड्डी होता है इसके अंदर से, इसके अंदर वाले पार्ट से एक पतला सा नस का गुच्छा आप कह सकते हैं, पतला सा नस निकला होता है, उसे हम नर्व कहते हैं। और उसको हम क्या कहते हैं, जो हमारे पतला सा नर्व रीढ़ की हड्डियों के बीच में खोखले भाग से निकलता है उसे स्पाइनल कार्ड कहते हैं। क्या कहते हैं उसे हम? स्पाइनल कार्ड कहते हैं। विच इज आप कह सकते हैं ये हड्डियाँ हैं, ये रीढ़ की हड्डी, इसके बीच से जो देख रहे हैं मार्क वाला पार्ट निकला ना, इसी प्रकार से निकलता है हमारा नर्व। इसे हम क्या कहते हैं? इसे हम स्पाइनल कार्ड कहते हैं। ठीक है, इसे हम स्पाइनल कार्ड कहते हैं। तो वही लिखा है कि it protect the spinal cord. अब रीढ़ की हड्डी है, इसके बीच में निकलेगा तो स्पाइनल कार्ड को प्रोटेक्ट तो करेगा ही। विच बंडल ऑफ नर्व, जो नर्व का गुच्छा होता है, that extend downward from brain, जो हमारे ब्रेन से ऊपर तो साइड ब्रेन ब्रेन होता है, ब्रेन से निकल करके नीचे की तरफ आता है। ठीक है, ये हिप गर्डिल होता है। इसके बाद आपको हम बताने वाले हैं लिम्ब के बारे में। Our body has two pair of limb. हमारा लिम्ब मीन्स कलेक्टिवली फॉर्म से हाथ पैर को हम लिम्ब कहते हैं। ठीक है, our body has two pair of limbs, हमारे पास दो पेयर लिम्स होते हैं, and fore limbs and hind limbs. ऊपर जो ऊपर का साइड है, ऊपर का हाथ पैर, सॉरी हाथ को हम फोर लिम्स कहते हैं, पैर को हम हिंड लिम्स कहते हैं। ठीक है, आप पढ़ेंगे fore limbs. Fore limbs are our arm, जो हमारे बाँह बाँह हैं, जो हमारे भुजाएं हैं, हाथ हैं, उसे हम फोर लिम्स कहते हैं। The arm is made up the arm is made up two parts. ठीक है, जो हमारा भुजा होती हैं दो पार्ट से मिलकर के बना होता है, अपर आर्म ऊपर का आर्म और लोअर नीचे का आर्म, लोअर नीचे की भुजा नीचे का। ठीक है, the are They are joint together at elbow ठीक है, जो हम देख रहे हैं, ये नीचे वाला इसे हम लोअर आर्म कहते हैं, इसे अपर आर्म कहते हैं। ये दोनों कुहनी, देख रहे हैं बीच वाले पार्ट यहाँ से जुड़ा होता है, इसे हम एल्बो कहते हैं, ठीक है, कुहनी। The upper arm has a one longest bone जो ऊपर वाला होता है, ऊपर वाला भुजा होता है, उसके पास केवल एक लंबा हड्डी होता है। Lower arm has two bone जो नीचे वाला होता है उसके पास दो हड्डी होते हैं, आप देख सकते हैं यहाँ पर दो हड्डी होते हैं। Upper arm is joint spine, spine जो हमारा अपर आर्म होता है, ये हमारे रीढ़ की हड्डी। अब देखिए हाथ होता है ना, हाथ यहाँ से ऐसे निकलता है, आ, आपको इसमें नहीं आया, यहाँ पर ऐसे रिब केज होता है, रिब केज आपको हम दिखा देते हैं। यहाँ से ऐसे हाथ निकलता है तो इससे ही जुड़ा होता है स्पाइन, स्पाइन में रीढ़ की हड्डी इससे ही जुड़ा हुआ होता है। और upper arm jointed by spine, जो हमारा ऊपर वाला भाग होता है वह स्पाइन से जुड़ा होता है, रीढ़ की हड्डियों से जुड़े होता है, शोल्डर गर्डल कंधों से जुड़ा होता है। The, the hand has many small bone, हाथ के पास बहुत से छोटे छोटी हड्डियाँ होती हैं। इसके बाद हम देखते हैं, इसके बाद हम देखते हैं हिंड लिम्स, हमारे पैरों की हड्डियाँ जो होती हैं। हिंड लिम्स आवर लेग, हमारा पैर जो उसे हिंड लिम्ब कहते हैं। The leg is also made up two parts, leg भी हमारा दो पार्ट से मिलकर के बना होता है। देख रहे हैं upper, upper leg and lower leg, नीचे वाले को हम लोअर लेग कहते हैं, ऊपर वाले को अपर लेग कहते हैं, ठीक है। They are joint together the knee, ये दोनों घुटने से जुड़े होते हैं। यहाँ पर देखिए ये घुटना यहाँ पर है ना, ये दोनों upper, upper leg and lower leg दोनों घुटने से जुड़े हुए होते हैं। The upper leg has two, the upper leg has a longest bone our body, जो हमारा अपर लेग जो ऊपर वाला टांग है उसे हम, आ, वह लॉन्गेस्ट बोन, वह सबसे लंबा हमारे शरीर का लंबा हड्डी होता है, लंबी हड्डी, लंबी हड्डी होती है। काल फीमर, इसे हम फीमर के नाम से जानते हैं। क्या कहते हैं इसे हम? फीमर कहते हैं, ठीक है। And the lower leg has two bones, नीचे वाली जो हड्डी है, पैर की हड्डी, इसमें दो हड्डी होती हैं, ठीक है। The lower part of spine, the lower part of spine is jointed femur by hip girdle, जो हमारे निचले निचले पार्ट वाली हड्डी होती है वह फीम, फीमर से जुड़ी होती है, ठीक है। हिप गर्डिल देख रहे हैं ना, ये अपर एंड लोअर दोनों मिल करके किससे, हिप गर्डिल, यहाँ पे हिप गर्डिल कूल्हा, हिप मीन्स कूल्हा होता है, उस गर्डिल से, गर्डिल मीन्स होता है गुर्दल, उससे जुड़ा हुआ होता है। The foot has many small bone, पैर के भी पंजा, जो पैर का पंजा होता है उसे फुट कहते हैं, इसके पास भी बहुत छोटे छोटे हड्डियाँ होती हैं। अगली वीडियो में आपको ज्वाइंट के बारे में पढ़ाने वाले हैं, तब तक आप हमारे साथ बने रहिए। That's all.